Good morning students. तो आज की क्लास के अंदर अपन कुछ स्पेसिफिक Transactions देखने वाले हैं। लास्ट क्लास के अंदर अपन ने कुछ Journal Entries देखी थी, उसे अपन ने मॉडर्न अप्रोच हो और ट्रेडिशनल अप्रोच दोनों से ही डिस्कस किया था और मैंने कुछ क्वेश्चंस भी आपको दिए थे Journal Entries के करने के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने वो क्वेश्चंस तो किए ही होंगे। तो चलिए आज अपन स्टार्ट करेंगे इन Transactions को। देखिए ये छह Transactions मैंने आज के लिए देखे हैं और उसके बाद में और भी ऐसे Special Transactions हैं उसको अपन नेक्स्ट क्लासेस में देखते हैं, देखेंगे। तो चलिए आज अपन स्टार्ट करेंगे Bad Debts और Bad Debts रिकवर्ड क्या होता है, depreciation, goods taken by proprietor for personal use, goods given as charity, goods given as free sample, loss of goods by fire. तो ये सारी चीज़ें क्या क्या होती है अपन वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Bad Debts क्या होता है। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं अपन कि ए एक पर्सन है, उसने क्रेडिट सेल किया है, मतलब उसने उधार में गुड्स बेचे हैं बी को थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के। तो इसका मतलब ए पर्सन के लिए जो बी है वो क्या हो जाएगा, एक डेटर हो जाएगा, एक असेट हो जाएगी डेटर नाम की। अब देखिए ये जो थर्टी थाउजेंड है ये इसको रिसीव करना था, इसने बोला था कि मैं तीन महीने के बाद में आपको पेमेंट कर दूंगा। ए ने बोला चलो ठीक है मैं आपसे तीन महीने के बाद में ये पेमेंट रिसीव कर लूँगा। बट तीन महीने के बाद में क्या हुआ, जब ए इसके पास में पैसा लेने जाता है तो बी बोलता है कि नहीं मेरे पास में तो अभी बिल्कुल पैसा है ही नहीं, मैं अब क्या हो गया हूँ, इंसॉल्वेंट हो गया हूँ, इंसॉल्वेंट हो गया हूँ। तो इसलिए इसका जो पैसा है ये क्या हो गया, ये Bad Debts हो गया। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, Bad Debts का मतलब अपना जो थर्टी थाउजेंड रुपीज था ये क्या हो गया है, अब पूरा का पूरा डूब चुका है। तो इस ट्रांजैक्शन की अपन एंट्री कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे भी अपने पास में दो इफेक्ट हो रहे हैं। पहला इफेक्ट हो रहा है अपने को लॉस हो रहा है, उस लॉस का नाम होता है Bad Debts. देखिए जो डेटर था उसी से अपना डेट बना और क्योंकि वो अब पैसा नहीं दे रहा है इसलिए उसका नाम क्या हो गया, अब Bad Debts हो गया। तो ये अपने लिए क्या है, एक एक्सपेंस है। तो इसे आप एक्सपेंस की कैटेगरी में डालेंगे और एक्सपेंस को अपन क्या करते हैं, इससे अपन डेबिट करते हैं। तो ये अपने डेटर जो डेबिट हो गया ये। इसके बाद में देखिए दूसरा अपना इफेक्ट क्या हुआ, दूसरा इफेक्ट हुआ कि जो बी पर्सन था ये मेरे को पैसा देने वाला था, अब ये मुझे पैसा नहीं दे रहा है। तो मैंने पहले इसको अपनी एक असेट मानी थी, अपना एक डेटर माना था। अब ये डेटर क्योंकि अब मेरे को पैसा देने वाला ही नहीं है तो इसलिए ये मेरा डेटर क्या हो गया, अब ये खत्म हो गया डेटर। इसका मतलब जो बी अकाउंट है दूसरा वो इफेक्ट होएगा। तो बी अकाउंट क्या था, बी अकाउंट अपना डेटर था, डेटर मतलब अपनी असेट थी, और असेट क्या हो रही है अभी, असेट मेरी डिक्रीज हो रही है। क्यों? क्योंकि अब ये मुझे पैसा देगा ही नहीं, तो ये मेरी असेट क्या हो गई, कम हो गई। और असेट जब डिक्रीज होती है तो अपन उसे क्या करते हैं, उसे अपन क्रेडिट करते हैं। तो एंट्री इससे क्या हो जाएगी, देखिए Bad Debts account debit, To B account. देखिए जब मैंने इसको सेल किया था तब मैंने क्या एंट्री करी थी, तब मैंने एंट्री करी होगी B account debit to sales. देखिए उस समय मैंने क्या सोचा था कि बी जो पर्सन है ये मेरा डेटर है, डेटर मेरी असेट होती है और असेट क्योंकि इंक्रीज हो रही है तो उसे अपन डेबिट करते हैं। तो उस समय मैंने बी को डेबिट किया था और क्योंकि मेरी सेल हो रही थी, सेल मेरा रेवेन्यू था और रेवेन्यू इंक्रीज होने की वजह से मैंने सेल को उस समय क्रेडिट किया था। तो उस समय मैंने ये किया था B account debit to sales thirty thousand rupees का। और क्योंकि अब क्या हो गया है, तीन महीने के बाद में जब मुझे पता पड़ा कि अब वो मुझे पैसा नहीं दे सकता या फिर वो मुझे पैसा नहीं दे रहा है, तो उस केस में मैंने क्या कर दिया, उसे Bad Debts कर दिया। मतलब देखिए यहाँ पे बी अकाउंट मेरा क्या हुआ था, बी अकाउंट मेरा डेबिट हुआ था इस जगह पे। अब क्योंकि ये मुझे पैसा दे ही नहीं रहा है तो मेरे बुक्स से बी हट जाना चाहिए पूरा का पूरा। तो बी मेरा उस समय थर्टी थाउजेंड डेबिट में आ रहा था, अभी क्या हो जाएगा, ये थर्टी थाउजेंड रुपीज़ मेरे क्रेडिट हो जाएंगे। इसका मतलब क्या हो जाएगा, बी अकाउंट मेरी बुक से हट जाएगा, इधर डेबिट हुआ और इधर क्रेडिट हुआ, तो इसकी वजह से ये मेरा बी अकाउंट हट जाएगा। क्यों हट जाएगा, क्योंकि अब ये मुझे पैसा देने वाला ही नहीं है, तो इसलिए मैंने इसको मेरी बुक से हटा दिया। तो तो चलिए इस पैटर्न का एक क्वेश्चन हो गया। और इसी के अंदर देखिए और भी किस पैटर्न से रह सकता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया था कि बी ने क्या किया है, बी इंसॉल्वेंट हो गया है, इसने पूरा का पूरा पैसा अपने को नहीं दिया है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है जब बी अपने को बोले कि मैं, मैं आपको फोर्टी परसेंट तक का पैसा दे पाऊंगा, बाकी का जो आपका पैसा है वो आपका डूब गया है। तो उस केस में आपकी देखिए एंट्री क्या हो जाएगी, जो फोर्टी परसेंट अपने को रिसीव हुआ है उसे अपन कर देंगे कैश अकाउंट के अंदर। दूसरा, कुछ पैसा अपना डूब गया है उसके लिए अपन Bad Debts अकाउंट को भी डेबिट करेंगे और कुछ अ, मेरा एक बी अकाउंट भी इफेक्ट हो जाएगा। तो ये तीन अकाउंट उस केस में इफेक्ट होंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो केस बनाया है ये फोर्टी परसेंट का केस है। फोर्टी परसेंट का मतलब क्या हो गया कि थर्टी थाउजेंड का फोर्टी परसेंट अपने को रिसीव हो रहा है, मतलब ट्वेल्व थाउजेंड अपने को रिसीव हो रहा है और एटीन थाउजेंड क्या हो चुका है, वो डूब चुका है। तो यहाँ पे देखिए कैश मेरे क्या है, मैंने बताया था आपको कैश अपनी असेट होती है और क्योंकि ये पैसा मेरे पास में आ रहा है इसका मतलब मेरी असेट क्या हुई है, इंक्रीज हुई है। तो इसीलिए अपन इसको क्या करेंगे, इसे अपन करेंगे डेबिट। Then bad debts, देखिए Bad Debts अपना एक्सपेंस होता है और एक्सपेंस क्या होता है, एक्सपेंस क्योंकि यहाँ पे बढ़ रहा है मेरा, तो इसलिए इसे भी क्या करेंगे अपन डेबिट कर देंगे, या फिर अपन ट्रेडिशनल अप्रोच से भी चल सकते हैं कि डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, तो उससे भी अपन इसको डेबिट कर देते हैं। और बी अकाउंट, बी मेरा कौन था, मेरा डेटर था, डेटर मतलब मेरी असेट थी, और असेट क्या हो रही है अब ये, अब ये कम हो रही है क्योंकि इसने मुझे पैसा भी दे दिया और उसने कुछ, अ, मेरा Bad Debts भी हो गया, तो उसकी वजह से मेरी जो पूरी असेट थी ये पूरी असेट अब खत्म हो चुकी है, मेरी पूरी असेट डिक्रीज हो चुकी है। तो असेट जब डिक्रीज होती है तो अपन उसे क्रेडिट करते हैं। तो इस पैटर्न से जो एंट्री बनेगी वो क्या बन जाएगी, cash account debit, bad debts account debit, to B account. तो इसके अंदर देखिए बी जो था थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, उसका अकाउंट पूरा पूरा क्लियर हो चुका है, उसमें से ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ अपने को रिसीव हुए हैं और एटीन थाउजेंड रुपीज़ क्या हो गए, ये मेरे नुकसान में चले गए, मेरे Bad Debts हो चुके हैं। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। इसका अपन एक बुक से भी एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा। बुक से आप खुद करने की कोशिश कीजिएगा उसको। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, यहाँ पे लिखा है जर्नलाइज द फॉलोइंग Transactions. तो अपने को इसमें Journal Entry करनी है। श्याम बिकेम इंसॉल्वेंट, इंसॉल्वेंट हो गया है यहाँ पे Shyam. A first and final compensation of 75 पैसे इन अ रुपी। 75 पैसे इन अ रुपी का मतलब यही होएगा कि 75 परसेंटेज, 75% का पैसा अपने को मिल गया है उसके ऑफिशियल रिसीवर से। उससे अपने को मतलब नहीं है कि कहाँ से पैसा मिला है, बस अपने को ये ध्यान रखना है कि 75% अपने को पैसा मिल गया है और बाकी का जो 25% है ये क्या हो गया है, ये डूब गया है। तो इसने यहाँ पे बोला है ही ओड अस टेन थाउजेंड रुपीज़, इसका मतलब टेन थाउजेंड रुपीज़ अपने को रिसीव करने थे शाम से, जिसमें से 7500 तो अपने को रिसीव हो चुका है और 2500 रुपीज़ क्या हो चुके हैं, वो डूब गए हैं। तो अपन एंट्री देखिए क्या कर लेंगे, cash account debit, bad debts account debit to Shyam कर लेंगे, जिसके अंदर कैश अकाउंट के अंदर अपन लिखेंगे 7500, Bad Debts अकाउंट के अंदर अपन लिखेंगे 2500 और श्याम अकाउंट के अंदर जो क्रेडिट हो रहा है उसे अपन 10,000 से पूरा उसका हिसाब क्लियर कर लेंगे। I hope ये समझ में आ गया होगा आपको। इसके बाद में देखिए इसी के अपन अंदर आगे अपन बढ़ते हैं। देखिए कभी क्या हो सकता है कि ये जो पैसा था ये सपोज अपना डूब गया, ये यहाँ पे 18,000 जो रुपीस थे ये अपने क्या हो गए, ये डूब गए। अब 2 साल हो गए या फिर 1 साल हो गया या फिर कुछ थोड़ा टाइम हो गया, उसके बाद में जो बी पर्सन है उसके पास में कहीं से पैसा आ गया और बी पर्सन ने बोला कि यार आपके पैसे हम जो डूब गए थे, जो आपके पैसे हम नहीं दे पाए थे 18,000 रुपीज़ के, वो अब पैसा हम आपको देना चाह रहे हैं। तो अब देखिए इस केस में अपनी एंट्री क्या हो जाएगी, अपन को पैसा मिलेगा इस केस में, तो अपन क्या कर लेंगे, कैश अकाउंट एक तो इफेक्ट होएगा 18,000 रुपीज़ से, तो एक अकाउंट इफेक्ट करते हैं अपन कैश अकाउंट। और देखिए दूसरा अकाउंट यहाँ पे बी अकाउंट नहीं होएगा। बी अकाउंट क्यों नहीं होएगा, भले ही पैसा अपने को बी ही पर्सन दे रहा है, बट बी अकाउंट क्यों इफेक्ट नहीं होएगा, क्योंकि बी को मैंने पूरा का पूरा अपने बुक से हटा चुके थे। देखिए जब अपन ने सेल करी थी तब 30,000 से उसे डेबिट किया था और जब अपना ये Bad Debts हुआ था तो 30,000 रुपीज से उसको अपन ने पूरा क्रेडिट कर दिया था। इसका मतलब बी अकाउंट तो मेरे बुक्स में है ही नहीं। तो अब अपन क्या करेंगे, क्योंकि अपन ने उस समय नुकसान मान लिया था कि 18,000 तो मेरा नुकसान हो गया, अब ये पैसा आ रहा है तो अब इस केस में अपन इसे इनकम की तरह ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए नाम क्या लिखेंगे, Bad Debts रिकवर्ड। जो अपना Bad Debts हो गया था वो अब क्या हो चुका है, वो अब रिकवर हो चुका है। तो इसका मतलब एक अकाउंट इफेक्ट होएगा Bad Debts रिकवर्ड।
अकाउंट। तो देखिए कैश अपने पास में यहाँ पे कैश असेट होती है और क्योंकि कैश वापस मतलब अपने को मिल रहा है तो असेट इंक्रीज हो रही है, तो इसे अपन डेबिट करेंगे। Bad Debts रिकवर्ड अपने लिए एक इनकम है, इनकम को अपन क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। ये आगे तो इसके इससे अपनी एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to bad debts recovered account. ये हो जाएगा एटीन थाउजेंड रुपीज़ जो अपने नुकसान हुआ था उस समय, ये अपने को फिर से रिसीव हो गया है। तो I hope ये समझ में आ गया होगा आपको। इसकी देखिए अपन एक बुक से भी एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसी का, Bad Debts रिकवर्ड का। तो देखिए यहाँ पे जो अपन ने फिफ्थ क्वेश्चन में देखा था कि शाम का जो पैसा है वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो डूब गया था। अब देखिए एक और दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, received cash for a bad debts return of last year. तो लास्ट ईयर मतलब पिछले साल के अंदर अपन ने किसी कोई पैसा था फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, वो डूब गया था, तो उस समय अपन ने उसको Bad Debts कर दिया था, ठीक है। तो उस समय अपन ने उसको नुकसान मान लिया था। अब ये पैसा अपने को रिसीव हो गया है, इसका मतलब ये क्या है, Bad Debts रिकवर्ड हो गया है। तो एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to bad debts recovered five thousand rupees से। तो ये समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए देखते हैं डेप्रिसिएशन की Journal Entry कैसे होएगी। सपोज एक मैंने एक फर्नीचर खरीदा है वन लाख रुपीस का, ये मेरे पास में एक फर्नीचर है। अब मैंने आपको बताया था कि इस फर्नीचर को मैंने जब परचेज किया है तो वो तो वन लाख रुपीज़ में परचेज किया। जब मैं इसे सेल करूंगा तीन साल के बाद में या दो साल के बाद में, जब इसे मैं सेल करूंगा तो इसकी मुझे सेम वैल्यू नहीं मिलेगी, अपने को इसकी जनरली कम वैल्यू मिलती है। कम वैल्यू क्यों मिलती है? क्योंकि ये डेप्रिशिएट हो जाता है, इसकी वैल्यू में क्या हो जाती है, कमी आ जाती है। तो उसी को अपन क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन बोलते हैं। तो देखिए डेप्रिसिएशन की Journal Entry किस पैटर्न से आएगी और इसका क्वेश्चन कैसा बनेगा। लिखा आएगा कि डेप्रिशिएट टेन परसेंट ऑफ फर्नीचर या फिर provide ten percent depreciation in furniture. इसका मतलब है कि डेप्रिसिएशन की एक साल में वैल्यू जो है वो टेन परसेंट से कम हो गई है। तो देखिए यहाँ पे जो दो अकाउंट इफेक्ट होंगे, पहला अकाउंट इफेक्ट होएगा डेप्रिसिएशन अकाउंट, दूसरा अकाउंट इफेक्ट होएगा फर्नीचर अकाउंट, या कोई भी एसेट हो सकती है। मैंने यहाँ पे फर्नीचर का एग्जांपल लिया है, इसमें मशीन भी हो सकती है, बिल्डिंग भी हो सकती है, हर की वैल्यू यहाँ पे क्या हो रही है, कुछ कम हो रही है। तो देखिए कोई भी एसेट हो उसकी वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है। अब देखिए डेप्रिसिएशन क्या होता है, डेप्रिसिएशन अपना एक एक्सपेंस है और यहाँ पे ये एक्सपेंस क्या हो रहा है, ये बढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू उसकी कम हो रही है, तो डेप्रिसिएशन का जो खर्चा है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है तो इसे अपन क्या करेंगे, इसे अपन डेबिट करेंगे। और फर्नीचर देखिए क्या होती है, फर्नीचर अपनी असेट होती है और ये असेट की वैल्यू क्या हो रही है, असेट की वैल्यू कम हो रही है, तो यहाँ पे असेट क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, और असेट डिक्रीज होती है तो अपन उसे क्या करते हैं, उसे अपन क्रेडिट करते हैं। तो Journal Entry अपनी क्या हो जाएगी, depreciation account debit To furniture account. अब देखिए डेप्रिसिएशन कितना लगाना पड़ेगा अपने को, यहाँ पे वन लाख रुपीस का फर्नीचर था, उसकी वैल्यू टेन परसेंट से कमी कम हुई है, इसका मतलब वन लाख का टेन परसेंट टेन थाउजेंड होता है, तो टेन थाउजेंड रुपीज़ से अपना एक्सपेंस हो गया और टेन थाउजेंड रुपीज़ से अपना फर्नीचर की वैल्यू क्या हो गई है, कम हो गई। तो इस पैटर्न से एंट्री होएगी। ये टेन परसेंट कोई ज़रूरी नहीं है, क्वेश्चन में जो भी लिखा आएगा फिफ्टीन परसेंट भी हो सकता है या फिर डायरेक्टली अमाउंट भी आ सकता है कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ का अपने को डेप्रिसिएशन लगाना है, तो वो किसी भी पैटर्न से हो सकता है। तो चलिए इसके बाद में अपन देखते हैं नेक्स्ट अपना स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन क्या है। नेक्स्ट अपने को देखना है goods taken by proprietor for personal use. अब पर्सनल यूज के लिए कभी भी अपन कोई गुड्स को लेके जाते हैं तो उसका अपन इफेक्ट कैसे करते हैं। मैंने आपको बताया था कि बिजनेस से कोई भी चीज़, चाहे वो कैश हो सकता है चाहे वो अपने गुड्स हो सकते हैं, वो बिजनेसमैन खुद अपने पर्सनल यूज़ के लिए यदि ले जाता है तो उस केस में अपन बोलते हैं कि ड्राइंग हुई है, बिजनेस से जो कैपिटल है वो क्या हुई है, वो कम हुई है। तो जब भी बिजनेस से कैश हो चाहे गुड्स हो कम होएगा या फिर अपन लेके जाएंगे, बिजनेसमैन खुद अपने पर्सनल यूज़ के लिए लेके जाएगा, तो उसे अपन बोलेंगे ड्राइंग। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन में अपना था कि goods taken by proprietor for personal use, goods लेके गया है, सपोज मैं मान लेता हूँ कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का गुड्स बिजनेस से बिजनेसमैन पर्सनल यूज़ के लिए लेके गया है। तो देखिए उस केस में दो अकाउंट इफेक्ट होंगे, पहला अकाउंट इफेक्ट होएगा ड्राइंग अकाउंट और दूसरा अकाउंट इफेक्ट होएगा अपने यहाँ पे गुड्स कम हुए। जब भी अपने को ध्यान रखना है कि गुड्स बिजनेस में आते हैं तब अपन परचेज अकाउंट इफेक्ट होता है, और गुड्स जब बिजनेस से जाएंगे तब भी, भी परचेज अकाउंट ही इफेक्ट होएगा। तो यहाँ पे देखिए ड्राइंग अकाउंट और दूसरा आएगा परचेज अकाउंट, तो इसी वजह से ये एंट्री स्पेशल हो जाती है। बाकी आपने ड्राइंग की एंट्री देखी हुई है, drawing account debit to cash आपने देखा हुआ है, जिस केस में बिजनेस जो है वो बिजनेसमैन जो है वो बिजनेस से कैश लेके जाता है, तो उस केस में अपन एंट्री कर देते हैं drawing account debit to cash, क्योंकि बिजनेस से कैश कम हुआ है और ड्राइंग हुई है, इसलिए drawing account debit to cash. But यहाँ पे बिजनेस से कैश कम नहीं हुआ है, यहाँ से बिजनेस से गुड्स कम हुआ है। तो जब भी बिजनेस से गुड्स कम होएगा तब आपको ध्यान रखना है, आपको परचेज अकाउंट क्रेडिट करना पड़ेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। तो देखिए ड्राइंग जो होती है ये क्या होती है, अपनी कैपिटल का ही पार्ट होता है, और कैपिटल यहाँ पे क्या हुई है, कम हुई है, क्योंकि बिजनेस से पैसा गया है, पैसा नहीं गया है तो यहाँ पे बिजनेस से गुड्स गए हैं, तो वही यहाँ पे कैपिटल क्या होएगी, कम होएगी। कैपिटल डिक्रीज होती है तो अपन उसे डेबिट करते हैं, और परचेज क्या होती है, आप इसे एक्सपेंस की तरह सोच सकते हैं, और एक्सपेंस यहाँ पे क्या हुआ है, एक्सपेंस डिक्रीज हुआ है, इस पैटर्न से देखना है तो एक्सपेंस डिक्रीज, तो इसे क्या करेंगे अपन, क्रेडिट करेंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगी अपनी, drawing account debit to purchase. Suppose twenty thousand rupees का गुड्स लेके गए हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का अपने को यहाँ पे डेबिट कर देना है। यहाँ पे एक और चीज़ अपने को ध्यान में रखनी है कि जो गुड्स की सेलिंग वैल्यू है उसे अपन नहीं करते हैं, उसकी जो कॉस्ट प्राइस है उससे अपन ये एंट्री करते हैं। सपोज एक एग्जांपल कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का जो गुड्स था उसकी जो सेलिंग प्राइस थी वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड थी मार्केट में। इस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के जो गुड्स हैं इसे अपन क्या करके करने मतलब अपन पर्सनल यूज़ के लिए घर पे लेके चले गए या फिर बिजनेसमैन बिजनेस से लेके चला जाता है। तो उस केस में देखिए ये तो है इसकी सेलिंग प्राइस और ये है इसकी सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस। तो आपको जो Journal Entry करनी है वो हमेशा कॉस्ट प्राइस से ही करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे अपन गुड्स पर्सनल यूज़ के लिए ले जा रहे हैं ना कि सेलिंग पर्पस के लिए। तो इस केस में तो ट्वेंटी थाउजेंड से ये एंट्री हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है, goods given as charity. तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, गुड्स चैरिटी के लिए गिवन है। यहाँ पे देखिए पर्सनल यूज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे एक एक्सपेंस हो रहा है अपना। ध्यान रखिए इसका आप या तो ऊपर नोट लिख दीजिए, मैं इसके ऊपर लिख देता हूँ कि goods taken for personal use. तो आप भी जब एंट्री करेंगे तो ध्यान रखिएगा ये goods taken for personal use की एंट्री है, ये drawing account debit to purchase. इसके बाद में जो मैं एंट्री कर रहा हूँ ये कर रहा हूँ goods given as charity. Goods given as charity का मतलब हो गया कि अपन ने डोनेशन दिया है। डोनेशन किस फॉर्म में दिया है, या तो अपन कैश की फॉर्म में भी दे सकते हैं या फिर अपन गुड्स दे सकते हैं अपने बिजनेस से। तो जब अपन कैश देंगे तो अपन सिंपल से एंट्री कर लेंगे कि charity account debit to cash. मैंने क्या किया है, कैश दिया है तो कैश अपना क्रेडिट हो जाएगा, और क्योंकि मेरा एक एक्सपेंस है चैरिटी का तो वो चैरिटी अकाउंट एक्सपेंस जो है मेरा वो डेबिट हो जाएगा, तो charity account debit to cash कर देंगे। बट यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे गुड्स जा रहा है, तो उस केस में देखिए दो अकाउंट इफेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे एक अकाउंट होएगा चैरिटी अकाउंट और दूसरा अकाउंट हो जाएगा परचेज अकाउंट। मैंने आपको बताया था कि जब भी बिजनेस से गुड्स का ट्रांजैक्शन हो रहा है तो आपको परचेज अकाउंट इफेक्ट होना ही है, परचेज या फिर सेल। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, गुड्स बिक नहीं रहे हैं, सेल नहीं हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पे परचेज अकाउंट इफेक्ट होएगा। तो चैरिटी क्या होती है, चैरिटी अपना एक्सपेंस होता है, और एक्सपेंस क्या हो रहा है यहाँ पे बढ़ रहा है, क्योंकि मैं चैरिटी कर रहा हूँ तो इसका मतलब मेरा एक्सपेंस बढ़ रहा है, और एक्सपेंस जब बढ़ता है तो उसे मैं क्या करूँगा, उसे मैं डेबिट करूँगा। परचेज ये भी मेरा एक एक्सपेंस है, बट ये एक्सपेंस मेरा क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो इससे मैं क्या करूंगा, क्रेडिट करूंगा। तो एंट्री क्या हो जाएगी, एंट्री हो जाएगी charity account debit to purchase. जितने भी रुपए की अपन ने चैरिटी करी है उस, उस अमाउंट से ये एंट्री हो जाएगी, charity account debit to purchase. तो चलिए नेक्स्ट एंट्री देखते हैं अपन। नेक्स्ट में देखिए लिखा हुआ है goods given as free sample. तो देखिए मैंने सारे एक ही पैटर्न के जो Transactions थे उनको आपको एक साथ बताने की कोशिश करिए। Goods given as free sample. अब अपन ने क्या किया है, कभी भी कोई बिजनेस को अपने को एक्सपेंड करना होता है तो जनरली क्या करता है, जो भी उनका जो प्रोडक्ट है उसका अपन सैम्पलिंग कराते हैं, मार्केट के अंदर उसकी सैम्पल्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिसकी वजह से अपनी सेल इंक्रीज होती है। तो सैम्पलिंग करना जो है एक टाइप का एडवर्टाइज करना ही है। तो एक इसके अंदर देखिए अकाउंट कौन सा इफेक्ट होएगा, एक अपना एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस अकाउंट इफेक्ट होएगा, या फिर आप इसको एडवर्टाइजमेंट भी बोल सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अकाउंट। और दूसरा देखिए, क्योंकि अपन ने यहाँ पे कैश नहीं दिया है, यहाँ पे अपन ने क्या किया है, अपने गुड्स के ही सैंपल दिए। तो मैंने बताया था आपको कि जब भी गुड्स आएगा तो आपको परचेज अकाउंट इफेक्ट होएगा, तो यहाँ पे एक परचेज अकाउंट आ गया। अब ये एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अपना एक्सपेंस है, इसलिए अपन इसे डेबिट करेंगे, और परचेज क्योंकि कम हो रहा है गुड्स तो यहाँ पे अपन इसे क्रेडिट करेंगे। यहाँ पे एंट्री हो जाएगी एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस टू परचेज। जितने की भी अपन ने गुड्स सैम्पलिंग के, के फॉर्म में बांटे हैं, सपोज थर्टी थाउजेंड के, फोर्टी थाउजेंड के, वो फोर्टी थाउजेंड से इसकी ऐसे एंट्री हो जाएगी। तो देखिए नेक्स्ट एंट्री में क्या है, loss of goods by fire और थेफ्ट और डैमेज। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट एंट्री है कि कभी क्या होता है कि अपने बिजनेस के अंदर जो गोडाउन है या फिर फैक्ट्री है वहाँ पे कुछ गुड्स पड़ा हुआ है, वहाँ पे कुछ आग लग गई है या फिर कोई चोरी हो गई है, तो उस केस में एंट्री कैसे होती है, तो अपन यहाँ पे देखते हैं, एक एग्जाम्पल से लेते हैं। सपोज मेरे स्टॉक के अंदर या फिर मेरे गोडाउन के अंदर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का गुड्स पड़ा हुआ था और ये पूरा का पूरा गुड्स क्या हुआ है, ये आग से जल गया है, ठीक है। तो उस केस में अपने को एंट्री क्या करनी है, दो अकाउंट देखिए कौन से इफेक्ट हो रहे हैं। पहला अकाउंट इफेक्ट होएगा loss by fire, loss by fire account, और दूसरा अकाउंट इफेक्ट होएगा परचेज अकाउंट। एक अकाउंट होएगा Loss by fire अकाउंट और दूसरा अकाउंट होएगा परचेज अकाउंट। अब देखिए Loss by fire क्या है, ये अपना एक एक्सपेंस हो रहा है, एक नुकसान है अपना, तो इसे अपन क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। और अपने गुड्स क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, गुड्स कम होते हैं तो अपन परचेज को क्या करते हैं, इसको अपन क्रेडिट करते हैं। तो इससे अपनी जो एंट्री हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, loss by fire account debit to परचेज अकाउंट। ओके, तो यहाँ पे जैसे मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का, क्योंकि मेरा फायर हुआ का नुकसान हुआ तो फिफ्टी थाउजेंड से मैंने ये एंट्री कर ली। तो अब देखिए इस ट्रांजैक्शन का मुझे दो एंट्री करनी पड़ती है। पहली एंट्री मेरी ये हो जाती है loss by fire account debit to purchase, और दूसरी देखिए एक और एंट्री करनी पड़ेगी। एक और एंट्री में क्या करते हैं अपन, मेरे जो लॉस बाय फायर हुआ है इस अकाउंट को क्लोज करना है मुझे। इस लॉस बाय फायर अकाउंट को क्लोज करने के लिए अपन इसका जो भी नुकसान है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करते हैं। तो देखिए इस लॉस बाय फायर को मैं क्या कर दूंगा, क्योंकि मुझे अकाउंट को क्लोज करना है तो ये अभी डेबिट हुआ था, इससे मैं क्या कर दूंगा, लॉस बाय फायर को फिर से क्रेडिट कर दूंगा, और इस लॉस बाय फायर को मैं किसके अंदर ट्रांसफर कर दूंगा, मेरे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर इसे मैं ट्रांसफर कर दूंगा। देखिए हर एक्सपेंस की ये एंट्री होती है, मतलब जैसे मैं सैलरी भी दे रहा हूं तो salary account debit to cash करूंगा और उसके बाद में उस सैलरी अकाउंट को मुझे ट्रांसफर करना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। बट तुम्हारे जो इलेवेंथ क्लास में तुम्हें सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि बाकी Transactions का आपको ये, ये एंट्री शो करने की जरूरत नहीं होती है। ओनली लॉस बाय फायर जो अकाउंट है उसे ही आपको शो करना पड़ेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करते हुए दिखाना पड़ेगा। ओके, तो ये एंट्री आपको समझ में आई होगी। ये अपन फिफ्टी थाउजेंड से फिर क्या कर रहे हैं, ये सिर्फ एक ट्रांसफर एंट्री है, आप यूँ समझ लीजिए, या फिर आप यूँ समझ लीजिए कि लॉस बाय फायर अकाउंट को मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्लोज कर रहा हूँ। तो ये समझ में आया होगा। देखिए इसके अंदर और भी क्या केसेस बन सकते हैं। केसेस ऐसे रहते हैं कि ये जो फिफ्टी थाउजेंड का मेरे गुड्स जो जला था उसका कभी इंश्योरेंस भी हो सकता है, तो इंश्योरेंस क्लेम कभी एक्सेप्ट होता है, कभी पूरा पूरा एक्सेप्ट हो जाता है, कभी पूरा एक्सेप्ट नहीं होता है, या फिर कभी फोर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड इस पैटर्न से वो इंश्योरेंस वाले क्लेम एक्सेप्ट करते हैं। तो देखिए जब सपोज ये तो मैंने आपको बता दिया कि पूरा अपना गुड्स जल गया और पूरा गुड्स जलने के बाद में पूरा का पूरा, क्योंकि यहाँ पे कोई इंश्योरेंस नहीं करवा रखा था, तो पूरा का पूरा मेरा क्या हो गया, लॉस हो गया, इसलिए मैंने इसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया। अब देखिए मैं नेक्स्ट केस बताता हूँ जिसके अंदर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का गुड्स जल गया है, बट इंश्योरेंस क्लेम करवा रखा था, इंश्योरेंस करवा रखा था उसका, और इंश्योरेंस वालों ने इसका थर्टी थाउजेंड का इंश्योरेंस क्लेम एक्सेप्ट किया है। मतलब उन्होंने बोला कि थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का आपको फिर से उसका क्लेम मिल जाएगा, बट फिफ्टी, ट्वेंटी थाउजेंड का तो आपका नुकसान हो जाएगा। तो उस केस में देखिए एंट्री क्या करेंगे, ये जो पहली एंट्री है ये तो ऐसी की ऐसी करनी है अपने को, loss by fire account debit to purchase अपने फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ही करना है, पूरा पूरा लॉस करना है। इसके बाद में देखिए सेकंड एंट्री क्या होगी, तो सेकंड एंट्री अपन देखिए यहाँ पे देखते हैं। सेकंड एंट्री के अंदर आपको ये, आप इस ट्रांसफर को देखिए, इस एंट्री को अपन कैसे करेंगे। अब देखिए अपन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे। यहाँ पे देखिए इंश्योरेंस क्लेम अकाउंट को भी अपन डेबिट करेंगे और to loss by fire account करेंगे। अब देखिए ये एंट्री कैसे हुई है, क्यों हुई है, इसे समझते हैं। मैंने आपको बताया था कि हर जो ट्रांजैक्शन है Loss by fire जो अकाउंट है, इस अकाउंट को मुझे क्लोज करने के लिए, क्योंकि ये डेबिट हुआ था, इसे अपने को क्रेडिट करना पड़ेगा। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे भी वही किया है कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का जो डेबिट हुआ है इसे मैं यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फिर से क्लोज करूँगा। बट इस केस के अंदर देखिए क्या हुआ है, क्योंकि थर्टी थाउजेंड का मेरा इंश्योरेंस वालों ने क्या बोला है कि वो हमको पैसा दे देंगे, तो इंश्योरेंस क्लेम ये मेरी एक असेट हो गई है कि मेरे को इतना पैसा फिर से बाद में रिसीव होएगा। और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का जो मेरा नुकसान था, एक्चुअल में नुकसान मेरा कितना हुआ है, ओनली ट्वेंटी थाउजेंड का, वो जो ट्वेंटी थाउजेंड का नुकसान है इसे आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर अंदर डालेंगे। और जब भी अपने को ये इंश्योरेंस क्लेम का पैसा मिल जाएगा तब अपन इसकी थर्ड एंट्री भी कर देंगे, जैसे कि कैश अकाउंट अपने को रिसीव हो जाएगा पैसा, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का कैश अकाउंट को डेबिट किया और ये जो अपने इंश्योरेंस क्लेम वाली जो असेट थी इसे अपन फिर से क्रेडिट कर देंगे, ये थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से ये फिर से क्रेडिट हो जाएगी। तो इस पैटर्न से ये एंट्री होएगी। मैंने आपको दोनों केस बता दिए, जब आपका इंश्योरेंस नहीं करवा रखा होएगा तब पूरा का पूरा जो नुकसान है उसे आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर डालेंगे। जब आपने इंश्योरेंस करवा रखा है तो जितना आपका लॉस हुआ है उतना ही आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर डालेंगे और जितना इंश्योरेंस वालों ने आपका क्लेम एक्सेप्ट किया है उतना आप इंश्योरेंस क्लेम अकाउंट के अंदर डालेंगे। तो I hope ये आपको समझ में आया होगा। तो आज का लेक्चर अपन यहीं कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर अपन और भी ऐसी Special Transactions देखेंगे, तो प्लीज़ आप इसे और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में और इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए। Okay, thank you.